नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर के सातवें प्रश्न पत्र की, जो कि हमारा है संस्कृत। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्नों की सीरीज के बारे में। इसके पहले की वीडियो में हमने पढ़ा था बहुविकल्पी प्रश्नों की सीरीज। अगर दोस्तों आपको वो वीडियो नहीं मिल रही है तो प्ले लिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक, फलेन शब्द का विभक्ति एवं वचन बताइए। तो दोस्तों इसमें कौन सी विभक्ति है फलेन में? तृतीय विभक्ति है और वचन कौन सा है? एक वचन है। तो क्या आंसर हो जाएगा? तृतीय विभक्ति एक वचन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। रमा शब्द का सप्तमी विभक्ति बहुवचन रूप लिखिए। तो दोस्तों क्या हो जाएगा? रमासु। क्या हो जाएगा? रमासु। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। उत्तिष्ठा जागृत प्राप्राय वना रिबोधत का हिंदी में अर्थ लिखिए। तो दोस्तों इसका अर्थ हिंदी में क्या हो जाएगा? हे मनुष्य उठो, जागो और श्रेष्ठ पुरुषों का ज्ञान प्राप्त करो। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। चाहिए के अर्थ में कौन सा लकार प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों चाहिए के अर्थ में विधिलिंग लकार प्रयुक्त होता है। आंसर क्या हो जाएगा? विधिलिंग लकार। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। संस्कृत भाषा की वर्णमाला को कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो दोस्तों कितने भागों में बांटा जा सकता है? तीन भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन से तीन भाग है? स्वर, व्यंजन और अयोगवाह। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। संस्कृत भाषा में पुरुष कितने होते हैं? तो दोस्तों संस्कृत भाषा में तीन पुरुष होते हैं। कौन कौन से? प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। आसपास की वस्तुएं, पेड़, घर, बगीचा तथा पौधे के संस्कृत का नाम लिखिए। तो दोस्तों आसपास में कौन कौन से वृक्ष हैं? पेड़ को क्या बोलते हैं? वृक्षा। घर को गृहम, बगीचे को क्या बोलते हैं? उद्यान। और पौधे को क्या बोलते हैं दोस्तों? पादपा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पशु पक्षियों, कौवा, भौरा, पक्षी तथा कोयल के संस्कृत में नाम लिखिए। तो दोस्तों कौवा को, कौवा को संस्कृत में क्या बोलते हैं? काका। भौरा को क्या बोलते हैं? भ्रमरा। पक्षी को क्या बोलते हैं? खगा। और कोयल को क्या बोलते हैं? विकहा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। आसपास की वस्तुएं, फूल, चौराहा, अनार, नींबू, गेंद को संस्कृत में लिखिए। तो दोस्तों फूल को क्या बोलते हैं? पुष्पम बोलते हैं। चौराहा को क्या बोलते हैं? चतुष्पथ बोलते हैं। अनार को क्या बोलते हैं? दाढ़ी मम बोलते हैं। नींबू को क्या बोलते हैं? नींबू कम। और गेंद को क्या बोलते हैं? कंदुका। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। संस्कृत में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों संस्कृत में लिंग तीन प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। लट लकार का प्रयोग किस काल के लिए किया जाता है? तो दोस्तों लट लकार का प्रयोग हमेशा वर्तमान काल के लिए करते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। गम धातु के प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप लंग लकार में क्या होगा? तो दोस्तों क्या होगा?
गम धातु में? ये होगा अगच्छन, ठीक है। देखिए गम धातु के प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप लंग लकार में क्या होगा? अगच्छन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, संस्कृत में वचन कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों संस्कृत में वचन तीन प्रकार के होते हैं, एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, बालकई शब्द में प्रयुक्त विभक्ति तथा वचन बताइए। तो दोस्तों इसमें कौन सा विभक्ति है? इसमें तृतीय विभक्ति है। वचन कौन सा है? बहुवचन है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, नवीनतम शब्द का हिंदी अर्थ क्या है? तो दोस्तों नवीनतम शब्द का हिंदी अर्थ क्या है? ताज़ा मक्खन, कोमल, मुलायम, हमेशा और नई, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित फल तथा सब्जियों सब्जियों के नाम संस्कृत में लिखिए। तो दोस्तों जामुन को क्या बोलते हैं? जामुन को बोलते हैं जम्बू, ठीक है। दूसरा क्या है? आम। आम को क्या बोलते हैं? आम्र। कद्दू को क्या बोलते हैं? कुष्मांडा तुम्बी, ठीक है। और करेले को क्या बोलते हैं? कट्ठिलिका। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, भोजन संबंधी वस्तुएं, चना, मक्खन, नमक, रोटी को संस्कृत में क्या कहते हैं? तो दोस्तों देखिए चना को क्या कहते हैं? चड़क कहते हैं। मक्खन को क्या बोलते हैं दोस्तों? मक्खन को बोलते हैं नवनीतम। और नमक को क्या बोलते हैं? लवण। और रोटी को क्या बोलते हैं? करकट्टिका। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, पशु पक्षी, जैसे कौन सा है पशु पक्षी? पपीहा, भेड़, बगुला, भेड़िया के नाम संस्कृत में लिखिए। तो दोस्तों इसके संस्कृत में नाम क्या है? चातका, मेसा, ठीक है। चातका किसे बोलते हैं? पपीहा को। भेड़ किसे बोलते हैं? मेसा को। बगुला क्या बोलते हैं? बालका। और भेड़ भेड़िया क्या बोलते हैं? ब्रका। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, किन्हीं तीन साग सब्जी, साग सब्जी या फिर साग भाजी का नाम लिखिए। तो दोस्तों करेले को क्या बोलते हैं? करेले को बोलते हैं कार विल्लम, ठीक है। अलाबू को क्या बोलते हैं? अलाबू को दोस्तों लौकी बोलते हैं। पनस को क्या बोलते हैं? हिंदी में कटहल बोलते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, शरीर के विशिष्ट चार अंगों के नाम संस्कृत में लिखिए। तो दोस्तों गर्दन को क्या बोलते हैं? ग्रीवा। नाखून को क्या बोलते हैं? नखा। दांत को क्या बोलते हैं? दसनम। आँख को क्या बोलते हैं? लोचनम। और सिर को क्या बोलते हैं? मुंडम। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, संज्ञा को परिभाषित करिए। दोस्तों संज्ञा किसे कहते हैं? प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के बोध कराने वाले शब्दों को क्या बोलते हैं दोस्तों? संज्ञा बोलते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, संज्ञा के भेद हैं। तो दोस्तों संज्ञा के कितने भेद होते हैं? संज्ञा के पांच भेद होते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, लिंग को परिभाषित कीजिए। तो दोस्तों संज्ञा के जिस रूप से स्त्री तथा पुरुषवाचक होने का बोध होता है उसे क्या कहते हैं दोस्तों? उसे लिंग कहते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, पुल्लिंग किसे कहते हैं? जिस शब्द से पुरुष जाति का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? पुल्लिंग कहते हैं। और दोस्तों स्त्रीलिंग क्या कहते हैं? जिस शब्द से स्त्री यानी कि मादा जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, नपुंसक लिंग किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जो नर तथा मादा का बोध कराते हैं नपुंसक लिंग कहलाते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, वचन का अर्थ बताइए। तो दोस्तों संज्ञा तथा सर्वनाम की संख्या का बोध कराने वाले जो शब्द हैं वचन कहलाते हैं। मतलब कितनी संज्ञा है इसमें कितने सर्वनाम हैं।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, संस्कृत भाषा में कितने वचन होते हैं? तो दोस्तों संस्कृत भाषा में कुल तीन वचन होते हैं। कौन कौन से? एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, नीति वचन सुभाषितानि सूक्ति की हिंदी से संस्कृत बनाइए। तो दोस्तों संस्कृत बताना बनाना है किसका किसका? सत्य की ही जीत होती है, असत्य की नहीं, इसका संस्कृत बनाना है। सभी धनों में विद्याधन श्रेष्ठ है, ये इसका संस्कृत बनाना है। और आचरण श्रेष्ठ धर्म है, इसका संस्कृत बनाना है। तो दोस्तों सत्य की ही जीत होती है, असत्य की नहीं, इसका क्या हो जाएगा? सत्यमेव जयति नानृतम, ठीक है। अगला क्या है? सभी धनों में विद्या धन श्रेष्ठ है। तो दोस्तों विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। लास्ट क्या है? आचरण श्रेष्ठ धर्म है, धर्म है, ठीक है। इसका संस्कृत क्या हो जाएगा? आचारा परमो धर्मा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित हिंदी वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करिए। तो दोस्तों कौन कौन से वाक्य हैं? नदी कोस भर टेढ़ी है, तो दोस्तों इसे क्या हो जाएगा संस्कृत में? क्रोसम कुटिला नदी। अगला क्या है? लोभ मोह मनुष्य के शत्रु है, ठीक है। इसको संस्कृत में क्या बोलेगा? लोभा मोहा चा मानवस्य शत्रु स्तः। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित संस्कृत वाक्यों का हिंदी में अनुवाद करिए। तो दोस्तों सा निर्गेषण चंचला, ठीक है, इसको हिंदी में क्या बोलेंगे? वह स्वभाव से चंचल है। अगला क्या है संस्कृत में? सा पदेन खंजः, वह पैर से लंगड़ा है। और दोस्तों अंतिम क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित नीतिपरक हिंदी वाक्यों को संस्कृत में अनुवाद करिए। तो दोस्तों संस्कृत में अनुवाद करना है, सज्जन पुरुषों की बात को मानना चाहिए, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है, इसका संस्कृत में क्या बोलेंगे? कर्तव्यम हिंसिताम वचः। और अगला क्या है? विद्या धर्म से ही शोभा बढ़ती है, तो इसको क्या बोलेंगे? विद्या धर्मेण शोभते। दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए तथा अपने जितने भी डीएलएड साथी हैं सबको शेयर कर दीजिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।